सब कैसे हो मैं हूँ नो रिटेल ना इंजनर पर आप लोग और स्वागत मैं आज आप लोग साथ बात करने वालों भी आई का 2G 3G सिम को फोर्जी में किस तरह से आप गेट करोगे किनना खार चाहते हैं किनना कमिशन आते हैं वो फूल दिरेज आज हम बात करेंगे तो जो भ तो सबसे पहली बात तो है कि यह जो आप गेट सिस्टेम है यह जो भी जी मलब भी आई के रिटेलर सिर्फोसिब ओई लोग कर सकती और इसमें इंकाम अच्छा खासा है और यह सब को चाहिए भी जिनके पास भी पुराना भी आई का सी में उसको आप गेट करना पड़ेग तो सिम आप गेट करना है पाड़ेगा और सिम आप गेट करने भी खर्चा बिल्कुल भी नहीं इनका बहुत बढ़ी है मैं आप लोगों को लाइफ सब कुछ बताऊंगा दिखाऊंगा तो जारो आप लोग भीडियो को इन तक देखना है मेरे एक पार्सनला रिकोष्ट है आप सभी लोगों से तो सबसे पहली बात तो है आप लोगों को यहाप दो टाइप का पॉस्ट मिल जाते हैं सिम को आप गेट करने के लिए सबसे पहला पॉस्ट मैं आप लोगों को बता देता हूं जो आप लोगों को स्मार्ट करने जो एप है उसको सबसे पहले ओपन करन बाद नीचे में 27 ग्रैक। मीं जाएगा साइड में देख सकते ह। साफडिस उसके बाद या पर आप लोगो सीम आपकेट का आपसिन सीम आपकेट का बर जाो और याप पर आप लोग जो नंबर कब आपर का ने चाहे तो उस टाल दो और इस नंबर को डालने के बाद नीचे में SIM number डाल देना, जो SIM number डाल देना, या SIM के उपार जो keyword कोट है, उसे ही आप लोग यहापा scan कर लेना, तो यह process जाब भी कर लोगों, उसके बाद यहापा submit कर लोगे, यहापा request initiate हो जाएगा, उसके बाद यह जो number है, जीस mobile पर यह number है, तो उस mobile पर एक message चला जाएगा और उस number से, उस phone से आप लोगों को एक message करना होगा, जापा लिगना होगा, SIMEX, आप लोग अच्छे से देख लेना, SIMEX लेगना, उसके बाद एक paste देना, मालब एक gap दे देना, उसके बाद जो SIM number, जो SIM card में लिखा है, वो SIM number यहापर आप लोग ले देना, जैसे कि मेरे को ज इस देना, उसके बाद आप लोग इसे send करना, फाइब वान, एक मिनिट, तो आप लोग 55199 नामबर पर इसे send कर देना, फाइब नामबर पर जाब भी send कर दोगे, यहापर आपको और एक message आएगा, यह और अपलेम पॉसेस, एक स्टाइब का message आएगा, उसके बाद आपको और एक message receive होगा, जो कि एक बहुत important message है, जाप लिखा रहेगा, Hi, we have received a SIM upgrade, तो आप लोगों को जाब भी एक message आई, instant, आपका जो number 55199 नामबर पर capital letter में Y लिखकर send करना ही पाड़ेगा, जाब भी आप capital letter में Y send करोगे, उसके बाद आपके number पर एक भी आई company के तरफ से call आएगा, और call आने के बाद, ओलो call पर बताएगा, कि आप English में बताएगा, कि यह 24 hours तक आपके income outgoing, यह से में बंद रहेगा, confirm करने के लिए एक मलदा पेस कीजिए, उसके बाद जो SIM number, जो SIM time card पे लिखा रहे है, इनननने मेरे जो नाम बार है, उसका last जो 6 digit का है, last 6 digit वो आप लोगों की आपर इंटर करने के लिए बोलेगा, तो just आप last 6 digit इंटर कर देना, उसके बाद confirm करने के लिए एक पेस कर देना, तो जब भी एक काम कर दोगे, यह successful हो जाएगा, और और commission के बाद और कितना खर्चा है, ओ बाद मैं बता देता हूँ, तो यह आपर commission जो है, ओ अगर आप लोग इसे keyboard mobile पर रखोगे, तो लागबाग 15 से 20 रुपीज का commission मिलेगा, और इसे आप Android mobile पर रखोगे, तो 20 रुपीज से लेकर 30 रुपीज का commission आप लोगो को direct आपका जो smart connect app ह आप इंस्टन केडिट हो जाते हैं, आप साइड में दीख सकते हो, ओके जो कि मैं पहले जो किया था एक Android mobile पर SIM exchange किया था, मला अपगेट किया था, जिसमें मेरे को 30 रुपीज का commission मिला था, और आज मैंने जब किया, एक keypad mobile पर था, तो मेरे को 15 रुपीज का commission मिला, तो और यह पर कोई भी खर्चा नहीं आते, सी पर सिफ जो 5 रुपीज का SIM का खर्चा आते, से ओ खर्चा आते, बाकी यह पर कोई खर्चा नहीं आते, SIM आपगेट हो गया, और आपको यह पर जो, आपका जो commission हो instant credit हो जाते, और ही जो SIM में लागवाद 2 घंटे के आंदर चालू चाता था, पर वह पर जो मैं कीपर मूबाल से जो कर रहा था, उसमें ने ट्रॉक बहुत ही घटिया था, तो बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था, तो इसलिए काम मलब आच्छे से आप लोगों नहीं दिखा पाया, बार ने मेरे पास कोई भी customer आता है, जो कि भी हाई SIM को आपगेट करना चाहिए, तो लाइप पॉसेस में और एक बार मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह से आपगेट मलब किया जाते है, तो आपको अगर आपगेट करने में कोई भी दिख्कादा थे, तो आप कमेंट करके बाता हो, हर एक कमेंट के रिप्लाइ आप ल